Hello everyone, welcome back to the digital journey support. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं free web hosting के बारे में, जिसका यूज़ करके आप सभी टाइप्स के website को क्रिएट कर सकते हैं। चाहे आपको पोर्टफोलियो website बनानी हो, आपको ई कॉमर्स website बनानी हो, या आप ब्लॉगिंग करना चाहते हैं तो अपने ब्लॉग्स भी इस web hosting को यूज़ करके बना सकते हैं, और हाँ, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इस वीडियो को शुरू करें उससे पहले हमारी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि फ्यूचर में आपको इसी तरीके की कंटेंट रेगुलर मिलती रहे। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको अपनी ब्राउज़र ओपन करनी है और आपको टाइप करनी है infinityfree dot com। इस website के ऊपर आपको आ जानी है, जहाँ पे आपको मिलने वाली है free web hosting. इस free web hosting को चार लाख से भी ज़्यादा यूज़र्स इस्तेमाल कर रहे हैं। और यहाँ पे सबसे जो बड़ी बात है कि ये आपको free web hosting प्रोवाइड कर रहा है, साथ ही इसके ऊपर आपको कोई भी एड्स देखने को नहीं मिलेंगे। मीन्स कि अगर आप इनकी web hosting यूज़ करते हैं तो आपके साइट के ऊपर किसी भी प्रकार की कोई भी एड्स या ब्रांडिंग देखने को नहीं मिलेगी। ओके, और सबसे बड़ी बात यहाँ पे आपको फास्टेस्ट free web hosting मिल जाता है, 99.9% अप टाइम की गारंटी आपको मिल जाती है और आप अनलिमिटेड web hosting यूज़ कर सकते हैं लाइफ टाइम के लिए। यहाँ पे कोई भी लिमिट नहीं है कि आपको एक साल, दो साल, पाँच साल के लिए फ्री दिया जा रहा है, उसके बाद से आपसे चार्ज किया जाएगा। ये आपको अनलिमिटेड web hosting प्रोवाइड कर रहा है और बिल्कुल लाइफ टाइम के लिए प्रोवाइड कर रहा है। साथ ही यहाँ पे आपको अपनी डोमेन होस्ट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। अभी तक आपने जितने भी free web hosting service provider देखे होंगे वहाँ पे आपको ओन डोमेन होस्ट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है, बट यहाँ पे आपको ओन डोमेन होस्ट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। मीन्स कि आप इनकी web hosting यूज़ करें और अगर आपने किसी अदर सर्विस प्रोवाइडर के साथ अपनी डोमेन रजिस्टर किया हुआ है तो आप इसकी डीएनएस को चेंज करके इस web hosting के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और उसको लाइफ टाइम यूज़ कर सकते हैं। जो सबसे मेन बेनिफिट हमको लगा वो यही लगा कि आप अपनी ओन डोमेन को यहाँ पे होस्ट करके अपनी website को क्रिएट कर सकते हैं। और हाँ, जो सबसे मेन फीचर्स यहाँ पे आपको मिलेगी वो आपको फाइव जी बी का डिस्क स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे आपको फ्री सब डोमेन नेम मिल जाता है। यहाँ पे आपको फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा। और सबसे बड़ी चीज़ कि यहाँ पे इनका ओन आपको कंट्रोल पैनल मिल जाएगा, जहाँ से आप अपने website, अपनी web hosting से रिलेटेड सारी कॉन्फ़िगरेशंस को मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपने डोमेन्स को मैनेज करनी है तो आप यहाँ डोमेन्स के सेक्शन में आके अपनी डोमेन्स को मैनेज कर सकते हैं। आपको अपनी एफटीपी डिटेल्स देखनी है, माई एसक्यूएल डेटाबेस को मैनेज करनी है तो वो सारी मैनेज आप यहाँ से कर सकते हैं। और हाँ, इनका अपना कंट्रोल पैनल भी है, मीन्स कि आप सी पैनल भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। सी पैनल भी आपको इस प्लान के साथ मिल जाता है free web hosting के साथ, जहां पे आप सॉफ्टाक्लूज ऐप्स इंस्टॉलर के माध्यम से या और भी अदर पॉपुलर सीएमएस को यूज़ कर सकते हैं और उनके ऊपर अपनी website को क्रिएट कर सकते हैं। तो ओवरऑल ये सारे फीचर्स आपको इस free web hosting के अंदर मिल जाते हैं, जो कि सफिशिएंट है एक website क्रिएट करने के लिए। तो चलिए अब हम बिना देर किए जान लेते हैं कि infinityfree डॉट कॉम के ऊपर किस तरीके से आपने अकाउंट रजिस्टर करनी है और free web hosting को यूज़ करनी है। तो सबसे पहले आपने रजिस्टर नाउ इसके ऊपर क्लिक करनी है या आप यहाँ रजिस्टर इस ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं। देन आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अकाउंट रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। सबसे पहले आपने यहाँ पे अपनी ईमेल एड्रेस फिल करनी है, देन आपको यहाँ पे पासवर्ड फिल करनी है और अपनी पासवर्ड को यहाँ पे रिपीटेड फिल कर देनी है। उसके बाद यहाँ पे आपने टर्म्स एंड कंडीशन को एग्री करनी है और साइन अप बटन पे आपको क्लिक कर देनी है। देन आपके ईमेल के ऊपर एक कंफर्मेशन मेल जाएगा, उस कंफर्मेशन मेल को आपने ओपन करनी है और उसे कंफर्म कर देनी है। तो हमने यहाँ पे ऑलरेडी अपना अकाउंट ओपन किया हुआ है, तो मैं यहाँ पे जल्दी से अपना अकाउंट लॉगिन कर लेता हूँ। तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आप अपनी free web hosting को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आपको क्रिएट एन अकाउंट नाउ इसके ऊपर आपको क्लिक करनी है और free web hosting अकाउंट को आपने यहाँ पे क्रिएट करनी है। यहाँ पे आपको डोमेन्स का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, सब डोमेन और कस्टम डोमेन का ऑप्शन मिलेगा। सब डोमेन के अंदर आपको एक, अ, कस्टम डोमेन मिलेगा, उसके अंदर आपको सब डोमेन क्रिएट करनी है। जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई डोमेन नहीं है, आप free domain भी यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सब डोमेन ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं और free domain को आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे डिजिटल फिल कर देते हैं सब डोमेन के अंदर। यहाँ पे हमारा डोमेन एक्सटेंशन ये होगा। यहाँ पे आप डोमेन एक्सटेंशन को चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ पे dot R F dot G D ये आपका, अ, सब डोमेन हो, ये आपका मेन डोमेन हो गया और ये आपका डिजिटल सब डोमेन हो गया। अब हमारा पूरा डोमेन हो जाएगा digital dot R F dot G D, ठीक है। अगर आप कस्टम डोमेन यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कस्टम डोमेन को भी यूज़ कर सकते हैं। जो डोमेन आपने रजिस्टर किया हुआ है उस डोमेन को आपने यहाँ पे फिल करनी है। देन इसके नेम सर्वर को चेंज करनी है। यहाँ पे मैं फिल कर देता हूँ अपना domain name W P elements dot pro. यहाँ पे मैं अवेलेबिलिटी चेक करूँगा तो ये डोमेन अवेलेबल है डीएनएस के लिए। तो अब यहाँ पे क्या करनी है कि अगर मान लीजिए आपने Godaddy से अपने डोमेन को परचेज़ किया हुआ है तो आपको अपने डोमेन के सेटिंग में जानी है, उसके डीएनएस सेटिंग में जानी है और वहाँ पे आपको इसके नेम सर्वर को वहाँ पे आपको फिल करनी है। जैसे कि मान लीजिए कि हमने यहाँ पे W P elements dot pro को हमने यहाँ पे अपना डोमेन रखा हुआ है, कस्टम डोमेन। अब यहाँ पे आपको अकाउंट यूज़र नेम ये ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएगा। यहाँ पे आपको एक पासवर्ड दे देनी है या अगर आप रैंडम जनरेट करना चाहते हैं तो आपको इसे एम्प्टी छोड़ देनी है। देन हम यहाँ क्रिएट अकाउंट इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आपको नेम सर्वर को कॉपी करनी है और अपने ओरिजिनल डोमेन के नेम सर्वर को चेंज कर देनी है। यहाँ से आपको क्या कॉपी करनी है तो आपको यहाँ से इतनी कॉपी करनी है।
फर्स्ट ऑप्शन के अंदर आपको ये फिल करनी है, सेकंड ऑप्शन के अंदर आपको ये नेम सर्वर फिल कर देनी है और उसे सेव कर देनी है। तो आपका कस्टम डोमेन infinityfree के नेम सर्वर के साथ कनेक्ट हो जाएगा और आप अपनी कस्टम डोमेन के ऊपर इस web hosting को यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी डोमेन के डीएनएस के अंदर कोई भी चेंजेस नहीं करूँगा, तो मैं यहाँ से बैक हो जाता हूँ और हम यहाँ पे सब डोमेन के ऊपर एक अकाउंट क्रिएट कर लेते हैं। अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट होने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का कंट्रोल पैनल ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आप अपनी web hosting से रिलेटेड सभी कॉन्फ़िगरेशन, सभी सेटिंग्स को मैनेज कर सकते हैं। अब यहाँ से आपको कंट्रोल पैनल ओपन करनी है। हम यहाँ कंट्रोल पैनल इसके ऊपर क्लिक करेंगे और सी पैनल के अंदर हम लॉग इन कर लेंगे। अब ये सी पैनल लॉगिन करने के बाद यहाँ पे आपको सॉफ्टा क्लूज ऐप इंस्टॉलर, इसे आपने क्लिक करनी है और यहाँ से आपने पॉपुलर सीएमएस को चूज़ करनी है, जो भी सीएमएस आप यूज़ करना चाहते हैं। हम यहाँ पे वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना चाहते हैं तो हम यहाँ वर्डप्रेस को चूज़ करेंगे। वर्डप्रेस इंस्टॉल करने के लिए आपको यहाँ पे एडमिन यूज़र नेम, यहाँ पे पासवर्ड और यहाँ पे ईमेल देनी है। देन आपको यहाँ पे कोई सा भी एक थीम चूज़ कर लेनी है जिसे आप इंस्टॉल करना चाहते हैं या आप इसे स्किप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ इंस्टॉल इसके ऊपर आपको क्लिक करनी है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस free web hosting के अंदर सी पैनल के माध्यम से हमने अपनी साइट के ऊपर वर्डप्रेस इंस्टॉल कर लिया है। अब हम चलते हैं और देखते हैं कि हमारी साइट की लुक किस तरीके से शो हो रही है। हम यहाँ अपनी डोमेन को ओपन करेंगे और यहाँ पे हम वर्डप्रेस डैशबोर्ड को ओपन कर लेंगे। तो दोस्तों जैसा कि देख सकते हैं कि आपके सामने यहाँ पे वर्डप्रेस का डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। तो कुछ इस प्रकार से आप भी infinityfree का यूज़ करके एक free web hosting के माध्यम से अपनी एक website क्रिएट कर सकते हैं और उसके ऊपर आप अपनी बिजनेस को या आप अपनी पोर्टफोलियो को या आप अपनी ब्लॉग को लाइव कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो के माध्यम से आपने जाना होगा कि किस तरीके से आपने infinityfree के free web hosting को यूज़ करनी है और उसके ऊपर साइट को क्रिएट करनी है। तो वीडियो कैसी लगी नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि फ्यूचर में आपको इसी तरीके की कंटेंट मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ। जय हिंद।